हेलो फ्रेंड, सभी लोगों को welcome करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे अच्छे कामों में अच्छे से बिजी होंगे। तो आज हम हैं अपने terrace गार्डन पे और संडे का दिन है, तो सोचे क्यों ना आपसे कुछ बातें कर ली जाएं। तो दोस्तों, वीडियो डेली नहीं आ पा रही है, मुझे पता है। तो आप लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि वीडियो आप डेली डाला करिए, तो डेली वीडियो तो नहीं मिल पाते हैं, पर यह है कि मैं हर तीसरे या चौथे दिन वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। और अभी नर्सरी पे कोई ख़ास प्लांट नहीं है, वही प्लांट है। तो अगर नर्सरी पे कोई नए प्लांट आएंगे तो मैं वीडियो बनाऊंगा। और कई लोग कहते हैं कि आप जो गमले दिखाते हैं नर्सरी पे वो आप झूठ दिखाते हैं, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। वहाँ का मैं एड्रेस देता हूँ, आप वहाँ जाके वहाँ पता कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे चैनल में कोई भी कमी नज़र आ रही तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए आपको कुछ अपने गार्डन में कुछ मैंने सब्जियां लगाई हैं तो वो आपको दिखाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देखिए, शुरू में तो तोरी की बेल आपको दिख रही है, पर आपको मैं हरी मिर्च का अपना प्लांट दिखाता हूँ, जो कि मैंने घर ही की जो रेड मिर्च होती है ना, उसके सीड निकाल के मैंने लगाया था प्लांट। तो ये देख सकते हैं कितनी इस पर हरी मिर्च आई हुई हैं। तो ये सब दोस्तों फ्री के हैं, आप अपने घर ही में से ही सीड कलेक्ट कीजिए और Gardening के तरफ आइए। तो ये देखिए, ये तोरी की बेल है। तो आप मार्केट से तोरी के सीड ला सकते हैं, एक बार अगर आप ले आते हैं तो आपके कई साल तक चलेंगे। तो आज हम देखिए इसकी सब्ज़ी बनाएंगे। तो देखते हैं, अगर हमारे जैसे terrace गार्डन पे ज़्यादा सब्जियां नहीं होती हैं तो जितनी अगर एक सब्ज़ी हमको मिल जाती तो वो भी बहुत ही खुशी की बात होती है, क्योंकि हमने अपने हाथों से प्लांट लगाया है, केयर की है और फिर वो फ्रूटिंग देता है तो वो अलग ही खुशी मिलती है। तो हम इसको ले लेते हैं और फिर बनाएंगे और देखते हैं कि छत पे क्या-क्या जो है सब्जियां हैं, तो देखते हैं। तो इसको तोड़ने में बड़ा दिक्कत हो रहा है, तो मैं कैंची से ही काटूंगा। तो एक कैंची है मेरे पे, तो मैं कोई Gardening बाहर से कोई टूल नहीं लेकर आता हूँ, जो घर ही में है उन्हीं से हम काम चला लेते हैं। तो इधर देखते हैं इधर क्या चीज़ है। तो एक ये तोरी निकल आई है और बाकी और देखते हैं। तो ये काफ़ी घनी हो गया है प्लांट हमारा, जो तोरी का बेल है बहुत घनी हो गई है। तो कहीं कोने में भी लगी रहती तो हमें पता नहीं चलता, तो देखना पड़ता है। तो इधर देखिए हमने बैंगन का प्लांट लगा रखा है।
तो इस बैंगन के प्लांट से हम बैंगन आज निकालेंगे, कितने बैंगन निकलते हैं। तो जो छोटे होंगे उन्हें हम रहने देंगे। देखिए जैसे जो बड़े हो गए हैं तो उनको हम ले लेंगे और जो छोटे हैं उनको छोड़ देंगे। तो 10-15 दिन बाद तो वो भी तैयार हो जाएँगे किचन के लिए। तो देखिए ये अभी बहुत छोटे छोटे हैं, बाकी कुछ बड़े साइज़ के हैं, आप देख सकते हैं। तो मैं कैंची लेकर आता हूँ, उसी से मैं इनको कट करूँगा, क्योंकि ऐसे हाथ से तोड़ने में प्लांट हमारा डैमेज हो जाता है। तो कैंची से मैं तोड़ के दिखाता हूँ। तो उसके लिए मुझे कैमरे को थोड़ा रोकना पड़ेगा, क्योंकि एक हाथ से मैं फ्रूट लूँगा, एक हाथ से कैंची। तो देखिए मैंने जो है चार बैंगन इस प्लांट पर से ले लिए हैं। ये है कैंची, तो ये हमारे घर ही में पड़ी हुई थी, तो मैं अब इसी को यूज करता हूँ Gardening में। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को subscribe कीजिए। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो।